हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल टीक फ्रेंड्स आज हम आपको 14 साल की बेबी के लिए विव वाली अम्रेलाइस कार्ट बनाना सिखाते हैं यह हमने इसके लिए डाइमेटर कपड़ा लिया है टू एंड हाफ देखिए इसकी हम 38 इंच की लंबाई बनाते हैं यह हमने इस तरीके से यहां से काट लिया है एक साइड से इसको आधाधा कर लिया है क्योंकि इसकी धारिये इस तरह की हैं अगर हम इसको काट कर पलटेंगे नहीं तो एक तरफ से इसकी धारिये इस तरीके से आएंगी और एक तरफ से इस तरह की धारिये आ जाएंगी इसलिए हम इसको काट लेते हैं और जिस तरीके से एक धारिये हैं इसी तरीके से पलट कर इसको रख लेते हैं देखिए अब हमारी दोनों तरफ की धारिये एकी तरफ को आ गई है इधर की वीसी तरीके से आ गई है अब हम इसको रेम में इस तरीके से मोड़कर रख लेते हैं इसकी लंबाई फ्रेंड्स हमें 38 इंच बनानी है देखिए ये चार तहे का कपड़ा हो गया है इस तरीके से यहां से हमें इसकी बेल्ट 28 इंच रखनी है यहां से 7 इंच 28 इंच का चोथा हिस्सा 7 इंच हम रख लेते हैं उपर से यह हमारा 10 इंच बेटता है इसको चार तरफ से 10 इंच पर ही निशान लगा लेते हैं और गोलाई में इसको काट लेते हैं इस तरीके से चार तरफ से हम हमारा इतना ही होना चाहिए कि यह हम 28 इंच से हलकी सी फालतु काटते हैं 29 इंच काट लेते हैं लंबाई हमें यहां से नीचे से इसकी 38 इंच रखनी है चारो तरफ से हम इसी तरीके से निचान लगा लेते हैं 38 इंच पर ही इस तरीके से हमें इसकी गोलाई करनी है अब हम इसको गोलाई में निचान लगा लेते हैं जहां पर हमने निचान लगाए हैं उन निचानों को मिला कर और इसको काट लेते हैं यह देखिए यह हमने काट लिया है अब उपर से भी हम इसको जहांपर निशान लगाया हुआ है वहांपर काट लेते हैं यहांपर हम इसको जोड डालते हैं यह हमें धारी से धारी मिलाकर जोड डालना है अगर आपका कपड़ा पृंट वाला ऐसा है तो आप अलग-अलग मत कीजिए कपड़े को ऐसे ही काट लीजिए उसमें जोड हमारे दोनों तरफ आ जाएंगे उपर नीचे जोड आ जाएंगे इसमें एक जोड हमारा इस तरफ आता है और एक जोड हमारा दूसरी तरफ आता है देखिए हमने इसका यहां का जोड काट लिया है इसमें कपड़ा पलटने की वज़े से हमारा एक जोड नीचे की तरफ आया है और एक जोड उपर की तरफ आया है यह देखिए एक जोड यहां पर है हमारा और एक जोड यहाँ पर है हमारा यह कट कर हमारी पूरी तयार हो गई है अब हम इसका विब काटते हैं देखिए फ्रेंड्स यह हमने जितनी हमारी स्कार्ट की बेल्ट है इतनी ही चोड़ाई का हमें विब लेना है बिल्कुल इससे कमिया जादा नहीं लेना है इतना ही विब ले लेते हैं अब हम इसको डबल कर लेते हैं लंबाई में यह हमें 9 इंच का लेना है और चोड़ाई में यहाँ से 4 इंच का लेना है खुल कर यह 8 इंच का हमारा हो जाएगा यहां से हमें 2 इंच की लंबाई रखनी है इसकी इस तरीके से अब हमें इसमें गोलाई कर देते हैं देखिए फ्रेंड्स यह गोलाई हमें इस तरीके से करनी है यहां से बीच में से हम कट लगा लेते हैं और इसको काट लेते हैं फ्रेंड्स अगर इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकती हैं हम रिपलाई ज़रूर करेंगे देखी ये हमने विब काट लिया है अब हमें इसकी गेलिस काटनी है गेलिस की लंबाई हमें 25 इंच लखनी है क्योंकि ये लास्टिक के अंदर की तरफ को लगेंगी और थोड़ी सी गेलिस अंदर की तरफ को आगे की तरफ से भी जाती है उस पर हम बटन लगा लेते हैं कम्य जादा गेलिस करने के लिए इसकी चोड़ाई हमें बेल्ट की गेलिस की चार इंच लेनी है और लंबाई 25 इंच लेनी है ये देखिए इस तरीके से हम काट लेते हैं चार इंच की चोड़ाई की और 25 इंच की लंबाई की गेलिस ये दो गेलिस हमें काटनी है स्टेप दो काटनी है हमें ये ये देखिए हमारी ये दो स्टेप कट गई है अब हमें वीब का एक कपड़ा और काटना है डबल वीब काटना है हमारा कपड़ा इसमें बचा नहीं है इसलिए एक कपड़ा हम नीचे का जोड़ का काटते हैं आप नीचे की तरफ अगर कपड़ा कम है तो कोई और कपड़ा भी लगा सकती है ये देखिए हमने वीब इस तरीके से काट दिया है ये नीचे का इस तरीके से हमारा बीच में जोड आया है अब सबसे पहले हम इस कर्ट के जो जोड हमने नीचे की तरफ के काटे हुए हैं उन जोड जोड लिया है इसी तरीके से दोनों जोड जोड लीजिए और इसको प्रेस की मदश से इस तरीके से अलग अलग कर लीजिए ये दूसरा जोड भी इसी तरीके से जोड लीजिए ये हमने पीछे की बेल्ट लीजिए ये बेल्ट की लंबाई हमारी 15 इंच की है और चोड़ाई इसकी लास्टिक से थोड़ी सी फालतू रख लीजिए और 13 इंच की हमने लास्टिक लीजिए इस तरीके से लास्टिक को करते हुए पहले दोनों तरफ से बराबर सी लीजिए जो इसका एक्स्ट्रा कपड़ा हो उसको काट दीजिए इस तरीके से फिर नीचे की तरफ को एक सिलाई लगा लीजिए इसमें दो इंच हमने लास्टिक कम ली है दो इंच की लास्टिक में प्लेट्स हमारी डल जाती है लास्टिक पर हमारी सिलाई बिल्कुल भी नहीं आनी चाहिए नहीं तो प्लेट्स किछकर बराबर नहीं होती है एक स्ट्रा कपड़ा हम इसका काट देते हैं अब लास्टिक के बीच में इस तरीके से एक सिलाई लगा लेते हैं ताकि हमारी लास्टिक बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाए हमें लास्टिक से सिर्फ दो इंच कपड़ा फालतु लेना है अपनी पीछे की स्कर्ट से माप कर लास्टिक ले लीजिए कितनी हमें जरूरत है लास्टिक उससे दो इंच कम रखनी है अब हम अपना लास्टिक वाला हिस्सा पीछे की स्कर्ट में लगा देते हैं एक हिस्से में स्कर्ट के लगा देते हैं इस तरीके से कपड़े को हमें बिल्कुल इतना लेना है जितना हमारा नीचे की स्काइट की चोड़ाई होती है अब ये हमारे वीब हैं ये हमने बीच में सिलाई लगा ली है नीचे के जोड में और इसमें चारों तरफ सिलाई लगा देते हैं यहां से हमें इसमें सिलाई बिल्कुल भी नहीं लगानी है इस जगे से हम इसमें सिलाई लगाते हैं चारों तरफ इसमें हम एक पेर की सिलाई लगा लेते हैं सिलाई को हमें बड़ी नहीं करना है छोटी सिलाई ही रखनी है इस तरीके से करते हुए हम इसमें सिलाई लगा लेते हैं इधर की साइड भी नीचे की तरफ से हमें सिलाई नहीं लगानी है यहीं तक सिलाई लगानी है अब इसमें हम गोलाई में कट लगा लेते हैं इस तरीके से दोनों तरफ की गोलाई में हम कट लगा लेते हैं ताकि पलटने में परिशानी ना हो इस तरीके से हम पलट लेते हैं इसकी नोक कैची की या किसी भी नोकदार चीज की मदद से हम निकाल लेते हैं ये देखिये ये अब हमारा विब तयार हो गया है यहां से हम इसमें सिलाई लगा लेते हैं जहां पर हमने नीचे सिलाई नहीं लगाई थी उस जंगे सिलाई नहीं लगानी है उपर उपर इसके सिलाई लगानी है इस पर हमें दो सिलाई लगानी है एक एक पेर की और एक कन्न हो जाए एक करणी की चिलाई लगा लेते हैं देखिए यह इस तरही के से ल है अ यह देखिए हमने इस पर दो सिलाई लगाकर तयार कर लिया है अपने विर को अब छान्यolक वरा सकफेस हैं यह देखिए हमें सकर्ट का एक हिस्सा आगे की तरफ लगाना है सीधी तरफ को हमें सिलाई करनी है वीब को रखते हुए ये वीब और इसका इठ हमारी बराबर है इसलिए इसमें कुछ भी खीचने की जरुरत नहीं पड़ती है देखिए सीधी तरफ हमारी सिलाई आ गई है अब हम इस तरीके से इसको मोड़ते हुए दूसरी सिलाई भी इसके उपर लगा लेते हैं यहां पर भी हमें दो सिलाई लगानी है एक कन्नी की सिलाई लगानी है और एक एक पेर की सिलाई लगानी है कपड़े को बराबर एक सार करते हुए इस तरीके से हम कपड़े को बिल्कुल बराबर कर लेते हैं और इस पर सिलाई लगा लेते हैं दो सिलाई यहाँ पर हमें लगानी है एक सिलाई हमने कन्नी की लगा ली है एक और लगानी है फ्रेंड्स यह स्कर्ट बनकर बहुत खुबसुरत लगती है और इसका फेशन भी आजकल बहुत ज़ादा चल रहा है देखी ये हमारी स्टेफ है गेलिस इनको हम इस तरीके से सिलाई लगा लेते हैं दोनों गेलिस पर अपनी इस तरीके से अब करते हुए यहां से बीच से सिलाई लगा लेते हैं दोनों गेलिस पर ही सिलाई हमारी बीच में आ जाती है अब हम इसको किसी भी चीज की मदश से सीधा कर लेते हैं आप इसको किसी भी चीज की मदश से पलट लीजिए दोनों विब को दोनों गेलिस को अपनी यह हमने पलट ली है गेलिस अब हम पीछे की तरफ वाले हिस्से में अपने यहां से चार इंच इधर से छोड़ते हुए हमें बीच में कट लगा लेना है और बीच का हिस्सा हमारा डबल रहना चाहिए देखिए इस तरीके से हमने कट लगा लिया है यहां पर अब हम इसको थोड़ा सा तिर्चा करते हु क्योंकि इनकी फिटिंग इसी की वज़े से सही आती है यह देखिए इस तरीके से करते हुए हम इसको लगा लेते हैं जो हमारा इस कट का बीच का हिस्सा है वहां से हम निकालते हैं यह देखिए इस तरीके से हमारी यह गेलिस लगकर तयार हो गई है अब हम दो इंच की चो लगानी है ये पट्टी अब देखिए हम बेक साइड में ये पट्टी लगा रहे हैं इसी तरीके से बेक साइड के दोनों तरफ हमें पट्टी लगा लेनी हैं अब हम अंदर की तरफ को मोड़ कर इसको सिलाई लगा लेते हैं ये हमें बाहर की तरफ को निकली हुई पट्टी लगानी है यहां से अंदर की तरफ को इस तरीके से हम मोड लेते हैं इसको और इस पर सिलाई लगा देते हैं इस पर भी हमें दो सिलाई लगानी है इस पट्टी पर हम काज बटन अपने कर लेते हैं इस पट्टी पर बटन लगेंगे और जो फ्रंट का पीस होगा हमारा उस प पर काज होंगे यहां पर भी एक सिलाई हम एक पेर की ओर लगा लेते हैं दोनों तरफ की पट्टी को फ्रेंट इसी तरीके से करते हुए लगा लिजी यह बेक साइड में दोनों तरफ यह पट्टी लगती है इस तरीके से अब यह देखिए इस तरीके से हम इस पट्टी को ड लगा लेते हैं, अब हम इसके उपर करनी की एक सिलाई लगा लेते हैं, देखी ये पट्टी हमने इस तरीके से लगा ली है, अब हम दूसरी तरफ की पट्टी भी इसी तरीके से लगा लेते हैं, दोनों तरफ की पट्टी इसी तरीके से लगा लीजिए, ये देखी ये हमारी बेक साइड की पट्टी है और ये फ्रन्ट साइड की पट्टी है इस तरीके से हम इन दोनों को मिला लेते हैं और इस कर्ट के नीचे की तरफ से सिलाई लगाते हुए चलते हैं नीचे की तरफ से दोनों स्कर्ट के पीस पकड़कर दोनों पर सिलाई लगा लिजिए ये हम पट्टी पर पहुंच गए हैं देखिए पट्टी पर इस तरीके से करते हुए दोनों पट्टियों को मिलाकर इस तरीके से सिलाई लगा लिजिए अब इसको पट्टी को हम इस तरीके से फ्रंट की पट्टी को इस तरीके से अंदर की तरफ को करते हुए इसके उपर हम इस तरीके से सिलाई लगा लेते हैं फ्रंट की पट्टी को हमें अंदर की तरफ को मोड़ना है ये देखिए इस तरीके से दोनों तरफ की दोनों साइडों की फ्रेंट्स इसी तरीके से पट्टी हमें लगानी है ये देखिए इस तरीके से हमारी पट्टी तयार हो गई है आप इसमें आई हूक भी कर सकते हैं और काज बटन भी करा सकते हैं अब हमारा ये नीचे का गहरा है इस गहरे को हम अंदर की तरफ को मोड़ते हुए सिलाई लगा लेते हैं इस गहरे पर भी फ्रेंड्स हमें डबल सिलाई लगानी है एक ये सिलाई लगानी है और एक कन्नी की सिलाई लगानी है दो सिलाई हम इसमें लगा लेते हैं देखिए इस तरीके से मोड़ते हुए आप इस गहरे को कम्या जादा भी मोड़ सकती हैं देखिए इस तरीके से एक कन्नी की सिलाई लगा लीजिए पूरे गहरे पर अपने ये देखिए हमारा विब तयार हो गया है इस तरीके से और स्कर्ट भी तयार हो गई है देखिए फ्रेंड्स इसके स्कर्ट के इतने घेर बैठे हैं कितने खुबसुरत ये स्कर्ट लग रही है फ्रेंड्स ये देखिए हमारी स्कर्ट बन कर तयार हो गई है ये देखिए चार तरफ से इसके इतने घेर बैट गए है ये इस तरीके से इसका विब बैट गया है दोनों साइड से ये विब खुला हुआ है आप इसमें आहयूक भी कर सकती है और तिन-तिन काज बटन भी करा सकती है यहाँ पर भी आप काज बटन कर सकती है यहां पर भी हम तीन बटन लगाएंगे इसमें यह वीब है और यह पीछे की स्टेप है गेलिस देखिए फ्रेंड्स यह बनकर कितने खुबसूरत लग रही है फ्रेंड्स अगर हमारी वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिए बेल आइकोन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके हम अपनी नेक्स वीडियो में आपके लिए और प्यारा सा डिजाइन लेकर आएंगे तब तक के लिए बाइ बाइ और रएंगे